ट्रैक। अभी दूसरा जो टूल है हमारे पाथफाइंडर में, that is super track. अब ये जो Supertrack है इसके दो पार्ट Netsurf ने बनाए। पहला पार्ट क्या है तो सुपर बिगिनर, और दूसरा जो पार्ट है इसे कहते हैं Super Achiever. Fastrack खत्म हुआ, चलो अभी आपके नीचे से जो लोग हैं जो आपको सपोर्ट करने वाले, आपको पे आउट बढ़ाने के लिए सपोर्ट करने वाले हैं, आपकी टीम में अचीवर की संख्या इन लोगों की वजह से बहुत ज्यादा बढ़ने वाली है। तो ये लोग कौन है? तो सुपर बिगिनर, Super Achiever. अभी सुपर बिगिनर मतलब क्या, एक बात ध्यान में रखना है सबने, जिनका इनकम पच्चीस हजार से कम है, फिर से दोहराता हूं, जिनका इनकम पच्चीस हजार से कम है, ये सारे लोग पहले आपने एल वन किया था, एल टू किया था, ये किया था, वो किया था, वो सब छोड़ दीजिए। अभी जिनका इनकम पच्चीस हजार से नीचे है वो सारे के सारे लोग बिगिनर में है। तो ये लोगों के लिए भी एक अपॉर्चुनिटी है जिसको कहते हैं सुपर बिगिनर। मतलब जिसका इनकम पच्चीस हजार से नीचे है वो भी, और कुछ लोग नए नए Netsurf में आते हैं और आने के बाद ये प्रोडक्ट इस्तेमाल करने के लिए आया है, प्रोडक्ट बेचने के लिए आया है या बिजनेस करने के लिए आया है, ये समझ में नहीं आता है। तो ये एक्चुअली किस चीज के लिए आया है, ये टेस्ट करने के लिए Netsurf ने एक बहुत ही बढ़िया टूल हमें दिया है सुपर बिगिनर, जिसको स्कूल में जब हम लोग स्कूल में पढ़ाई करते थे तो वहां पे केमिकल का टेस्ट करने के लिए लिटमस पेपर डालते थे, तो लिटमस पेपर का कलर चेंज होगा तो बोलते थे यहाँ पे इसमें केमिकल है। वैसे ही यहाँ पे ये एक छोटा सा टेस्ट रहेगा, वो टेस्ट अगर वो पास करता है तो उसे हम कहेंगे ये सुपर बिगिनर, ये Netsurf में बिजनेस करने के लिए आया है। तो ये जो सुपर बिगिनर है, ये सुपर बिगिनर का टारगेट कितना रहेगा, बीस बीस हजार का टारगेट अगर वो करता है। मैं फिर से दोहराता हूँ, आपका एल वन हुआ था, एल टू हुआ था, क्या हुआ था, क्या नहीं हुआ था, सब छोड़ दो। अब ये नया पाथफाइंडर आया है, इसमें अगर इस महीने के शुरुआत में आपका इनकम पच्चीस हजार से कम है तो आप सुपर बिगिनर भी बन सकते हो। सुपर बिगिनर, सुपर बिगिनर के लिए क्या है, तो बीस बीस हजार का टर्नओवर अगर आप जुलाई महीने में लाते हो तो आप बन गए सुपर बिगिनर। और ये सुपर बिगिनर के लिए क्या है, यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात है, एमडीएस बनने के बाद वाला टर्नओवर ध्यान में रखना। एमडीएस बनना जरूरी है, मतलब किसी ने बीस हजार का रिसीट एकदम डाल दिया तो वो नहीं, पहले एमडीएस बनिए और एमडीएस बनने के बाद आपका बीस बीस हजार का टर्नओवर होना जरूरी है। अगर किसी ने एक ही रिसीट बीस हजार का माल दिया तो वो एमडीएस में चला जाएगा, यहाँ पे सुपर बिगिनर के लिए कैलकुलेट नहीं होगा, ये बात ध्यान में रखना। इसलिए एमडीएस बनने के बाद आपका बीस बीस हजार का टर्नओवर अगर आता है तो कंपनी आपको एक बहुत ही बढ़िया बोनस देने वाली है, वो है टू परसेंट। मतलब क्या है, तो चलो देखते हैं। बीस बीस हजार का टर्नओवर अगर आपने डाल दिया तो हमें कितना प्रतिशत मिलता है बिगिनर को, तीन टक्का नेटवर्क कमीशन। तो बीस बीस हजार, चालीस हजार का तीन टक्का कितना हुआ, बारह सौ रुपया। इसी के साथ साथ बिगिनर में सुपर बिगिनर में एंट्री कर लिया, इसलिए एक बार, सिर्फ एक बार, पहली बार आपको एक बोनस मिलेगा दो टक्का। चालीस हजार के ऊपर दो टक्का मतलब आठ सौ रुपए, तो बारह सौ और आठ सौ आपका पे आउट आने वाला है दो हजार रुपए। मतलब यहाँ पे सुपर बिगिनर के लिए ध्यान में रखना, ये अपॉर्चुनिटी एक बार मिलेगी। एक बार आप एंट्री उसमें कर लीजिए बीस बीस हजार में, तो नेटवर्क कमीशन प्लस दो टका बोनस मिला के बीस बीस हजार के ऊपर चालीस हजार के ऊपर आपको दो हजार का चेक आ सकता है। तो आपको आपकी टीम में ये बात ध्यान में रखना है, जो नए नए लोग अंदर आने वाले हैं उन्हें बेयर मिनिमम कम से कम हमें सुपर बिगिनर बनाना है, ताकि उनके घर में अच्छे पैसे भी जाए और यही वो लोग हैं जो आने वाले समय में आपको बहुत सारा फायदा देने वाले हैं। ठीक है, तो चलो ये तो हो गया सुपर बिगिनर का। अभी यहाँ पे सुपर बिगिनर के लिए जैसे यहाँ पे दिया है, ये एक ही बार मिलेगा, वन टाइम मिलेगा। भाई इस महीने में बीस बीस हजार किया तो आपको चालीस हजार के ऊपर दो, दो हजार का बेनिफिट मिलेगा। अगले महीने फिर से बीस बीस किया तो वो सुपर बिगिनर रही नहीं रहेगा, अचीवमेंट एक ही बार, फायदा एक ही बार रहेगा। ठीक है, तो सुपर बिगिनर यहीं पे खत्म होता है। अभी हम चलते हैं Super Achiever. ये बहुत ही बढ़िया टूल Netsurf ने दिया है और मैं तो कहता हूँ आने वाले समय में जैसे हमारा पुराना सक्षम अस्मिता था ना, जिसने हमें बहुत जबरदस्त तरीके से फाउंडेशन दिया था हमारे Fastrack अचीवमेंट के लिए, हमारे करियर के लिए, वैसे दोस्तों ये जो Super Achiever है ना, ये सक्षम अस्मिता का भी बहुत बड़ा रूप है, बहुत ही जबरदस्त एडवांस रूप है, जहां Netsurf ने बहुत सारे बेनिफिट भी दिए हैं और काम बहुत आसान भी कर दिया है। तो चलो देखते हैं ये Super Achiever है क्या। यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात एक ध्यान में रखना जरूरी है। क्या बात है मैं आपको बोलता हूँ। पहली बात, Super Achiever में जैसे कोई गाड़ी चलाने के लिए जब सीखता है तो पहले वो तीस के स्पीड से चलाता है, थोड़ा कॉन्फिडेंस बढ़ने के बाद पचास पे स्पीड पे चलता है, थोड़ा कॉन्फिडेंस बढ़ गया तो पचहत्तर पे चलाता है और बाद में सौ में भी आराम से चलाता है। मतलब यहाँ पे गाड़ी चलाने वाला धीरे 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 आगे बढ़ता है, तब तक उसका प्रैक्टिस भी होता है, उसका कॉन्फिडेंस भी बढ़ता है और एक्सीडेंट होने के चांसेस बहुत कम रहते हैं। अगर शुरू में ही कोई आया और एकदम झट से एक्सेलेटर दबाया सौ का, तो एक्सीडेंट होने के चांसेस ज्यादा रहते हैं। इसलिए Netsurf ने क्या किया है, ये सुपर बिगिनर जो Super Achiever जो है, इसमें चार लेवल दिए हैं। ये चार लेवल है। पहला लेवल है तीस का, दूसरा पचास, तीसरा पचहत्तर, चौथा सौ का। अब ये लेवल है क्या, किस हिसाब से, चलो अब यहाँ पे हम लोग देखते हैं। यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात है, Netsurf ने हमें तीन अलग अलग टाइप के इंसेंटिव दिए हैं Super Achiever के लिए। तीन अलग अलग टाइप के इंसेंटिव। ठीक है, बीस बीस हजार में अगर एंट्री करता है कोई तो उसे क्या मिलने वाला है, दो टक्का बोनस मिलेगा एक बार। लेकिन Super Achiever में आता है वही बीस बीस के बजाय तीस तीस हजार टर्नओवर डालता है, तो यहां से उसे बहुत सारे फायदे मिलने वाले। पहले उसे तीन टाइप का इंसेंटिव मिलेगा। यहाँ पे सबसे पहला इसे कहते हैं एंट्री बोनस। अभी एंट्री कहां से होगा, पहला तीस तीस में होगा, बाद में पचास पचास में, बाद में पचहत्तर पचहत्तर में, बाद में एक एक लाख में भी Super Achiever रह सकता है। बहुत सारे लोग सोचेंगे सर वो पचास पचास तक ठीक है, लेकिन पचहत्तर में रहेगा तो Fastrack में आने वाला है। यहाँ पे एक बात ध्यान में रखना जरूरी है, जुलाई में Fastrack में एंट्री कर सकते हो उसके बाद डायरेक्ट जनवरी में Fastrack में एंट्री मिलेगा, बीच में Fastrack में एंट्री नहीं है। तो जो लोग इस महीने में साठ साठ हजार करके Fastrack में एंट्री करेंगे वो Fastrack में लगे रहेंगे, वो Fastrack से बाहर नहीं आएंगे। लेकिन जिनका इस महीने में साठ साठ हजार से कम टर्नओवर होगा वो Super Achiever में रहेंगे दिसंबर एंड तक। जनवरी वो जनवरी में वो Fastrack में आ सकते हैं। तब तक उनके लिए कई सारे बेनिफिट है। चार टाइप के उनके लिए एंट्री बोनस मिलेंगे। दूसरी है अगर वो रिपीट करता है, जैसे पहले तीस तीस डाला, दूसरे महीने में भी तीस तीस। यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात और एक, Fastrack में कैसा है तो जुलाई में एंट्री करो, छह महीने तक Fastrack में रहेंगे और दो दो महीने का एक Fastrack है। यहाँ पे Super Achiever में ध्यान में रखना, ये मंथली, हर मंथली अपना कार्यक्रम हमेशा की तरह है। यहाँ पे दो दो महीने का कोई पेयर नहीं है। Super Achiever पहले महीने में उसने तीस तीस हजार डाला, दूसरे महीने में तीस तीस हजार जो है उसने फिर से डाला, तो रिपीट करने के बाद उसे एडिशनल कमीशन भी मिलने वाला है और इसी के साथ साथ उसे जनरेशन इनकम भी मिलने वाला है। ये बहुत बढ़िया बात है। देखिए दोस्तों, आज तक जनरेशन इनकम सिर्फ सिर्फ और सिर्फ जब से हमारा पाथफाइंडर लॉन्च हुआ है, जब से Fastrack शुरू हुआ है, आज तक हमने सिर्फ और सिर्फ Fastrack वालों को ही जनरेशन इनकम दिया था। पहली बार ऐसा हुआ है कि जहां पे हमने ये सारे लोगों को जनरेशन इनकम दिया है, सुपर बिगिनर को, Super Achiever को भी। चलो यहाँ पे देखते हैं टारगेट Super Achiever के लिए कैसे रहेंगे। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात, पहला आपको तीस का लेवल कंप्लीट करना पड़ेगा, तीस तीस हजार। अगर किसी ने पचास पचास, अभी ये देखो ये चार लेवल है, तीस पचास पचहत्तर सौ। अगर किसी ने पचास पचास हजार ही डाल दिया सीधा जुलाई महीने में, फिर भी वो Fastrack में तो नहीं जा सकता है, Super Achiever में रहेगा। तो Super Achiever में उसे थर्टी के हिसाब से ही कैलकुलेट किया जाएगा। पचास पचास का टर्नओवर डाला है तो एक लाख के हिसाब से उसको पैसे मिलेंगे, लेकिन उसकी अचीवमेंट लेवल वन में ही गिनी जाएगी। मतलब यहाँ पे तीस का स्पीड आपको पहले क्लियर करो, आपको कंपनी से सर्टिफिकेट मिलेगा, आप गाड़ी अच्छी चला सकते हो, फिर आपको पचास में जाना है, फिर पचहत्तर में जाना है, फिर आपको एक एक लाख में जाना है। मतलब Super Achiever वाला चार महीने में लगातार एक एक स्टेप आगे करके जा सकता है। ठीक है, अभी इसे फायदे यहाँ पे ये बिगिनर और लाइटनिंग स्टार की बातें मैं आपको बता रहा हूं। एंट्री बोनस कितना मिलेगा? तीन टक्का। मतलब क्या हुआ मालूम है, एक बिगिनर लाइटनिंग स्टार अगर तीस तीस हजार इस महीने में करता है, फिर से दोहराता हूं, इस महीने में तीस तीस हजार करता है तो उसको तीन टका नेटवर्किंग कमीशन भी मिलेगा, साथ में तीन टका बोनस भी मिलेगा। मतलब उसका पे आउट कितना प्रतिशत के हिसाब से हुआ? छह प्रतिशत, जो हमारा सबसे हाईएस्ट है। मतलब गोल्ड क्लब में जाने के बाद छह टका मिलता है, यहाँ पे तो बिगिनर को ही छह टका शुरू हुआ। मतलब तीस तीस में उसे तीन टका बोनस मिलेगा, छह टका के हिसाब से उसको फायदा मिलेगा। अगर इसने पहले महीने में तीस तीस किया और अगले महीने में उसने रिपीट किया, तीस तीस हजार रिपीट किया, तो तो एक बार तो एंट्री बोनस तो एक बार मिलेगा, लेकिन रिपीट किया अगली बार तो उसे तीन टक्का के बजाय उसे एक टक्का एक्स्ट्रा कमीशन मिलेगा, चार टक्का से उसे फायदा मिलेगा और जनरेशन इनकम उसे पंद्रह टक्का मिलेगा, एक जनरेशन का इनकम उसे मिलेगा जो आज तक नहीं मिलता था। तो सोचिए तीस तीस हजार में एंट्री करो, तीन टक्का नेटवर्क, तीन टक्का एंट्री बोनस, छह टक्का के हिसाब से जुलाई का पे आउट आएगा। अगस्त में तीस तीस हजार करता है तो तीन के बजाय चार टक्का, एक टक्का एक्स्ट्रा और जनरेशन इनकम उसे मिलने वाला है। यही अगर स्टार सुपरस्टार करता है तो वो स्टार सुपरस्टार मतलब जो स्टार सुपरस्टार है वो कम से कम उसे पचास के स्पीड से ही गाड़ी शुरू से चलानी पड़ेगी। मतलब Super Achiever में जो बिगिनर लाइटनिंग स्टार है उसके लिए ही तीस का स्पीड है, लेकिन जो स्टार सुपरस्टार है उसे कम से कम पचास पचास का टर्नओवर डालना पड़ेगा। और हर महीने अगर वो पचास से पचहत्तर जाता है, बाद में सौ जाता है, मतलब उसे तीन बार एंट्री बोनस मिल सकता है। स्टार सुपरस्टार है और उसने पहले ही महीने में पचहत्तर पचहत्तर इसी महीने में डाल दिया तो भी वो लेवल वन का ही अचीवमेंट समझा जाएगा, या सॉरी यहाँ पे लेवल टू का मतलब पचास पचास का ही अचीवमेंट समझा जाएगा। इनकम उसको कितना पचहत्तर के हिसाब से डाला उस हिसाब से पे आउट आएगा, लेकिन जो बेनिफिट है वो दूसरे लेवल के हिसाब से ही मिलेंगे। मतलब यहाँ पर भी पहले पचास में एंट्री करो, पचास में अचीव करो, अगले महीने में पचहत्तर पे जा सकते हो, फिर से एंट्री बोनस मिलेगा और एक बार करो वहां से भी आपको फायदा मिलने वाला है। तो यहाँ पे जो है एंट्री बोनस कितना मिलेगा, दो टका। मतलब यहाँ पे ऑलरेडी वो चार परसेंट में है, तो एंट्री बोनस इस महीने में उसने पचास पचास हजार का टर्नओवर डाला, अगले महीने में फिर से पचास पचास किया तो, तो उसे चार टक्का तो नेटवर्किंग ऑलरेडी आ ही रहा है, दो टक्का एंट्री बोनस मिलेगा, क्योंकि छह टक्का के ऊपर तो नहीं मिलेगा, तो छह टक्का उसका हुआ। मतलब जो गोल्ड क्लब वाला है उसका जो परसेंटेज है वो एक स्टार वाला कमा सकता है, सुपरस्टार वाला कमा सकता है। इसी के साथ साथ अगर वो रिपीट करता है तो चार टक्का के बजाय उसे पांच टक्का से कमीशन मिलेगा, तो उसे दो जनरेशन का बेनिफिट मिलने वाला है। और यही सिचुएशन ऑफ्स और सिल्वर के लिए है। ऑफ सिल्वर वाला बेयर मिनिमम कम से कम उसे पचहत्तर पचहत्तर में एंट्री करनी पड़ेगी, ये बात ध्यान में रखना। अगर कोई Fastrack से छूट गया है या जुलाई के बाद अगस्त में लॉग इन हुआ है, अब वहां से वो काम कर रहा है, तो वो एक्टिव Fastrack में नहीं आएगा, वो सुपर बिगिनर बाद में Super Achiever के माध्यम से अपना करियर शुरू कर सकता है। तो यहाँ पे पचहत्तर पचहत्तर वाला लेवल थ्री से एंट्री करेगा, एक बार उसे एंट्री बोनस मिलेगा, दूसरी बार फिर से एंट्री बोनस मिलेगा, मतलब उसे दो बार एंट्री बोनस मिलने वाला है। यहाँ पे ऑफ सिल्वर को वन परसेंट एक्स्ट्रा, क्योंकि ऑलरेडी वो पांच टका में है, हाईएस्ट छह टका मिलता है, तो उस हिसाब से सिक्स परसेंट का उसे बेनिफिट मिलने वाला है। लेकिन यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात क्या है, तो उसे कमीशन पांच टका से छह टका और तीन जनरेशन का बेनिफिट मिलने वाला है। तीन जनरेशन मतलब देखिए ध्यान में रखना, एक टका भी बढ़ता है ना तो पे आउट जो है, जैसे हमने यहाँ पे देखा कमीशन कैलकुलेशन पांच टका के बजाय छह टका, तो एक टका बढ़ता है मतलब तैतीस टका चेक बढ़ रहा है। साथ में जितना नेटवर्किंग इनकम आ रहा है वहां तक वो जनरेशन इनकम भी कमा सकता है।
तो यहाँ पे अभी हमने Super Achiever के बारे में कई सारे बातें यहाँ पे देखी। यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात एक है कि Super Achiever को स्टेप बाय स्टेप ही आगे जाना पड़ेगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी ये तो हमारा जुलाई चल रहा है, जुलाई महीने में हम पहले अचीवमेंट कर लेते हैं, अगस्त महीने में क्या करना है तो पहले ही हफ्ते में हम सब लोग फिर से इकट्ठा हो गए। शायद हम फिजिकल प्रोग्राम करेंगे, अगर प्रॉब्लम नहीं है तो कहीं पे बड़ा सा प्रोग्राम होगा जहां पे आपको डिटेल इस महीने में हमारा प्लानिंग क्या है इसके बारे में हम डिटेल कैलकुलेशंस आप लोगों के साथ शेयर करने वाले हैं। यहाँ पे और एक है, आप लोगों का टर्नओवर अच्छा है, आप लोगों का अचीवमेंट फास्ट हो, इसलिए यहाँ पे Netsurf ने अलग अलग डिस्काउंट के ऑफर स्लैब्स भी रखे हैं जो आपके मोबाइल पे ऑलरेडी आ चुके हैं। मतलब यहाँ पे ढाई हजार रुपए एमआरपी का मटेरियल आपको सिर्फ दो हजार रुपए मिलेगा, जहाँ पे नेचुरा मोर, क्लीन एंड मोर, रंग दे, हब्स एंड मोर, मतलब बायोफिट छोड़ के सारे प्रोडक्ट आपको ढाई हजार रुपए के दो हजार में मिलेंगे, मतलब ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट है। लेकिन दूसरा जो ऑफर है यहाँ पे छह हजार रुपए के प्रोडक्ट सिर्फ साढ़े चार हजार में, मतलब यहाँ पे पच्चीस टक्का डिस्काउंट मिलेगा, जो ऑफर सभी के लिए रहेगा। यहाँ पे वही एमडीएस बन सकता है। यही पे ऑफर तीसरा है, दस हजार रुपए के एमआरपी पे प्रोडक्ट सात हजार में मिलेंगे, थर्टी परसेंट डिस्काउंट है। ये ऑफर हमारे स्पेशली सभी प्रोडक्ट के लिए। और सबसे इंपॉर्टेंट ऑफर जो बहुत बड़ा धमाका करने वाला है, और हमारा ये जो वेस्ट जोन है ये तो हमारा बायोफिट के लिए जाना जाता है, हम बहुत पुराने खिलाड़ी है, इसके बारे में हम इतना धमाका उठाने वाले हैं। यहाँ पे हमें दिया है बीस हजार एमआरपी का माल चालीस टका सिर्फ बारह हजार में। मतलब हमें ये जो ऑफर, और ये ऑफर सिर्फ बायोफिट के लिए, जैसे पहले ऑफर जो एक शुरू वाला देखा वहां पे बायोफिट नहीं था, यहाँ पे ओनली बायोफिट है, बाकी कोई है ही नहीं है। तो यहाँ से हम सबसे जबरदस्त तरीके से काम करके आगे बढ़ने वाले हैं। और इसी के साथ साथ एक छोटा सा स्टॉक क्लियरेंस सेल भी Netsurf ने डिक्लेयर किया है, वो जब तक मटेरियल है तब तक ही रहेगा, जैसे मटेरियल खत्म ये क्लियरेंस सेल खत्म होगा। जहां पे दो हजार रुपए का माल जो आपको सिर्फ हजार रुपए में मिलेगा। यहाँ पे हब्स एंड मोर के प्रोडक्ट है सिर्फ, जिसमें वो भी पूरे नहीं है, कुछ प्रोडक्ट्स है जिसमें जिसका नाम है फेस वॉश जेंट्स के लिए, BB cream, under eye gel, sunscreen, night cream, toner, massage cream, cleansing lotion, face pack और मसाज क्रीम। तो ऐसे कई सारे प्रोडक्ट्स हमारे पास है। तो बस जाते जाते दोस्तों <clears throat> मैं आप लोगों से एक ही बात कहना चाहूंगा, ये जुलाई महीना हमारे लिए बहुत धमाकेदार साबित होने वाला है, क्योंकि यही वो महीना है हमारी न्यू रखने वाला है हमारे करियर की। इस महीने में कुछ भी हो जाए, कुछ भी हो जाए, वो मराठी में बोलते हैं ना, शेंडी तुटवा पारंबी तुटो, हमें कुछ भी करके हमें Fastrack में एंट्री लेना ही है। अभी भी हमारे पास काफी समय है, अपॉर्चुनिटी Netsurf की अपॉर्चुनिटी हमारा दरवाजा खटखटा रही है। तो एक बात ध्यान में रखना, अभी नहीं तो कभी नहीं, इस बात को भूलना नहीं। मैं एक छोटी सी स्टोरी बोलता हूँ और इसी के साथ साथ मेरा आज का जो सेशन है मैं यहीं पे खत्म करता हूँ। तो दोस्तों एक छोटी सी स्टोरी शेयर करता हूँ कि एक गांव था, ये स्टोरी इसी जो टॉपिक अभी हम देख रहे हैं, ये महीना हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, लाइफ चेंजिंग है। अपॉर्चुनिटी जो आई है उसे छोड़ना नहीं, इसके लिए छोटी सी स्टोरी है। एक छोटा सा गांव था, उस गांव में एक किसान का लड़का दिखने में बहुत हैंडसम था और बहुत अमीर था, और उसी गांव में एक लड़की थी, बहुत खूबसूरत थी। तो वो लड़का सोचता है यार मुझे इसके साथ शादी करनी है। तो लड़का हैंडसम है, पैसे वाला है, लड़की से जाके मिलता है, कहता है मुझे आपके साथ शादी करनी है। लड़की कहती है कोई प्रॉब्लम नहीं है, दिखती है तो लड़का हैंडसम भी है, पैसे वाला है, तो कहती है ठीक है कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आप एक काम करो मेरे पिताजी से जाके बात करो, अगर पिताजी ने हाँ बोला तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो लड़का जाता है, लड़की के पिताजी से मिलता है, कहता है मुझे आपके लड़की के साथ शादी करनी है। तो पिताजी देखते हैं लड़का दिखने में हैंडसम है, पैसे वाला है और बात करने में थोड़ा अच्छा लग रहा है, तो वो सोचते हैं चलो कोई प्रॉब्लम नहीं। लेकिन वो क्या बोलते हैं, मैं आपकी एक छोटी सी परीक्षा लेने वाला हूँ, उस परीक्षा में अगर आप पास हो गए मैं मेरी बेटी का हाथ आपके हाथ में देने वाला हूँ। तो लड़का बोलता है कि कौन सी एग्जाम्पल, तो बोलते हैं मुझे आपका एटीट्यूड चेक करना करना है, आप मेरी बेटी को कैसे संभालने वाले हैं। तो इसके लिए एक छोटा सा एग्जाम है, कल सुबह दस बजे आ जाना। रात भर उस लड़के को नींद नहीं आती है क्योंकि एक खूबसूरत लड़की के साथ उसकी शादी होने वाली है। उस चक्कर में दूसरे दिन सुबह दस बजे वो पहुंच जाता है। जैसे वहां पे पहुंचता है, पहुंचने के बाद वहां पे जैसे ही पहुंचता है, पहुंचने के बाद वहां पे जो हम दे, देखते हैं यहाँ पे एक, एक, एक पीपीटी मैं क्लोज कर देता हूँ, ठीक है। तो जैसे वो दू, दूसरे दिन वहां पे लड़की के घर पे यहाँ पहुंचता है तो लड़की के जो पिताजी है वो उससे बोलते हैं एक काम करना है, यहाँ पे घर है, घर के पीछे जो खाली जगह खेत है तो वहां पे एक आम का पेड़ है, ये आम के पेड़ के पास जाके आपको खड़ा होना है और मैं यहाँ से तीन बैल छोड़ने वाला हूँ, तीन बैल छोड़ने वाला हूँ। बैल मतलब जो खेती के काम में जोतने के लिए इस्तेमाल करते हैं, तो तीन बैल मैं छोड़ने वाला हूँ। किसी एक बैल की तुझे पूंछ पकड़नी है, अगर एक बैल की तू पूंछ पकड़ लेता है तो मैं मेरी बेटी की शादी तुझसे करने के लिए तैयार है। अभी जो लोग बचपन से गांव में पले बड़े हैं उनके लिए बैल की पूंछ पकड़ना मतलब कोई बड़ी बात नहीं है। मतलब मैं भी तो बचपन में बैल की पूंछ पकड़ पकड़ के नदी में उनके ऊपर बैठ के घुमा हूं, तो गांव में जो पले बड़े उनके लिए कोई बड़ी बात नहीं होती है। तो वो भी यही सोचता है आसान काम है, तो चलो अभी तो ये पिताजी बोलते हैं यहाँ पे जाके खड़े हो जाए, तो खेत में पीछे एक आम का पेड़ है वहां पे खड़ा होता है और पिताजी बोलते हैं चलो छोड़ दो पहला बैल, ये बोलते हैं हाँ। वो बोलते हैं मैं तीन बैल एट ए टाइम नहीं छोड़ूंगा, एक एक बैल छोड़ूंगा। तो पहला बैल आता है, जैसे पहला बैल आता है तो ये लड़का देखता है कि ये जो बैल है बहुत ही मतलब दष्ट पुष्ट एकदम ताकतवर बैल है, ऊंचा पूरा है, उसके सींग भी बहुत नोकीले है। ये सोचता है अगर मैं उसके पास जाऊं और उसने ऐसे सींग घुसड़ दिए तो गड़बड़ हो सकती है, पेट में सींग घुसड़ सकता है, प्रॉब्लम आ सकता है। तो वो सोचता है जाने दे, तीन बैल है ना, पहले बैल को छोड़ देते हैं, बाकी दो में से किसी को पकड़ते हैं। तो पहला बैल चला जाता है। तो दूसरा बोलते हैं दूसरा बैल छोड़ू, तो बोलता है हाँ। तो जैसे ही लड़का हाँ बोलता है, पिताजी दूसरा बैल छोड़ते हैं। और दूसरा बैल देखने के बाद इसे लगता है यार पहले के लिए कोशिश किया होता तो अच्छा होता, ये दूसरा बैल तो पहले का बाप निकला, इससे भी बड़ा, उससे भी नोकीले सिंह, और बहुत गुस्से में था, बहुत गुस्से में था। अभी ये सोचता है मैं जाके पूंछ पकड़ने बजाय अगर इसने मुझे देखा तो ये मेरे ही पीछे लग जाएगा, मेरा ही कार्यक्रम हो जाएगा, मुझे फ्रैक्चर कर देगा, अब क्या करना है। तो वो सोचता है जानते हैं इससे भी छोड़ देते हैं, तीसरा बैल है उसको तो किसी भी हाल में नहीं छोड़ेंगे क्योंकि शादी तो करनी ही है। तो दूसरा बैल चला जाता है, वो पूछते हैं तीसरा बैल छोड़ो, तो बोलते हैं हाँ। और तीसरा बैल जैसे देखता है ये बहुत खुश हो जाता है क्योंकि तीसरा जो बैल है एकदम दुबला पतला, उसको चलना भी नहीं आता था, ऐसे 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 करके करके धीरे धीरे आगे आ रहा है। ये उस बैल को देख के बहुत खुश होता है और वो सोचता है यार इतना दुबला पतला ये यहाँ तक कब पहुंचेगा, बीच में कहीं पे गिर गया मर गया तो मेरा कार्यक्रम हो जाएगा, उसके बजाय मैं ही जाता हूँ और उसकी पूंछ पकड़ता हूँ। और वो जाता है और पीछे हाथ डालता है तो पता चलता है कि उस बैल को पूंछ ही नहीं थी। कहने का मतलब क्या है, स्टोरी का जो final moral of the story क्या है, तो दोस्तों कभी-कभी हम बोलते हैं अगले हफ्ते में आग लगा दूंगा, कल से ये करूंगा, अगले हफ्ते अगले महीने कुछ भी नहीं, जो भी करना है आज करना है, अभी करना है। कल करे सो आज कर, आज करे सो अब, और क्षण में प्रलय हो जाएगा, फिर करेगा कब? क्योंकि जुलाई तो महीना है Fastrack में एंट्री करने के लिए, जुलाई हाथ से चला गया तो फिर आगे जाके मजा आने वाला नहीं है। तो दोस्तों आपको एक ही बात ध्यान में रखना है, ये महीने में जितनी ताकत आप झोंक सकते हो झोंकिए, क्योंकि एक ही टारगेट आपके दिमाग में होना चाहिए, मुझे Fastrack में एंट्री करना है, क्योंकि Fastrack ही वो टूल है जो आपकी जिंदगी बहुत स्पीड में सक्सेसफुल बनाने में आपको सपोर्ट करने वाला है। तो दोस्तों आप सब लोगों को मैं शुभकामनाएं देता हूं और चाहता हूं आप सारे के सारे लोग Fastrack अचीव करके अगले महीने में हम एक बड़ा सा प्रोग्राम हमारे वेस्ट जोन का फिजिकली एक बड़ा प्रोग्राम करने वाले हैं, और मैं चाहता हूं सारे Fastrack वालों को जब वहां बुलाया जाए आपका भी वहां पे उपस्थिति होना बहुत जरूरी है। तो ये महीना आपका लाइफ चेंजिंग महीना साबित होने वाला है। तो आप सब लोगों को शुभकामनाएं देते हुए मेरा आज का स्पीच मैं यहीं पे खत्म करता हूँ। Thank you, thank you very much and good night दोस्तों। Thank you, thank you very much.
Thank you sir, thank you very much. तो Dahitule सर ने बहुत ही जबरदस्त तरीके से हमें बताया। वो कहते हैं ना, आला अंगावर घेतला शिंगावर, कौन सा भी बैल आने दो उसे छोड़ना नहीं। और ये Fastrack का बैल तो बिल्कुल भी हमें नहीं छोड़ना है, क्योंकि आज तक हम हजार दिन कहते थे, लेकिन जैसे Dahitule सर ने बोला 180 दिन में हम आठ उन्नीस दो सौ पचास का प्लान कर सकते हैं। हर दो महीने में री एंट्री कर सकते हैं, खुद को अपग्रेड यहाँ पे हम कर सकते हैं। रेगुलर पे आउट तो मिल रहा है, लेकिन उसके अलावा हमें जनरेशन बेनिफिट वो भी नौ जनरेशन तक का बेनिफिट मिल रहा है, बूस्टर कमीशन हमें यहाँ पे मिल रहा है और बोनस पॉइंट के माध्यम से भी कमीशन यहाँ पे मिल रहा है। तो ये जो Fastrack का अगर देखते हैं ओवरऑल बहुत ही जबरदस्त ये बैल है Fastrack का, जिसे हमें कुछ भी करके पकड़ना है और हंड्रेड परसेंट हम इस ट्रैक को लेकर Netsurf में सक्सेसफुल बन सकते हैं। और साथ में ये Fastrack में एंट्री अच्छी होनी चाहिए, इजी होनी चाहिए। इसके लिए सेकंड ऑप्शन है Super Track, जो हमें डाउनलाइन में प्रमोट करना है। सुपर बिगिनर और Super Achiever, मतलब लिटमस पेपर जैसे बोलना, सर ने बोला बीस बीस हजार टर्नओवर डालने वाले डिस्ट्रीब्यूटर को अचीवमेंट यहाँ पे हमें करना है। तीन लोगों को भी पकड़ के चलते हैं तो कम से कम हम खुद जेम अचीवमेंट में यहाँ पे आने वाले हैं। और Super Achiever में भी एंट्री बोनस हमें मिल रहा है, जनरेशन बोनस हमें मिल रहा है और एडिशनल कमीशन भी हमें मिल रहा है रिपीट अचीवमेंट करने के बाद। तो बहुत ही बेहतरीन बेनिफिट्स हमें Fastrack और Super Track दोनों प्रोजेक्ट्स में मिले हैं। तो ज्यादा से ज्यादा इसका बेनिफिट लेना है। और जैसे Dahitule सर ने बोला, जल्दी ही हम ये ऑफलाइन में प्रोग्राम करने वाले हैं और वहां पे जितना भी अचीवर्स होंगे उनके बीच में बहुत बड़ा धमाका, बहुत बड़ा अनाउंसमेंट करने वाले हैं। So once again thank you Dahitule sir, फिर से एक बार जोरदार तालियां होनी चाहिए Dahitule सर के लिए।
Much.
Thank you. Uh, हमारे जितने भी जीडीसी है उनसे एक गुजारिश है, अमित शिंदे सर ने एक मैसेज हमें दिया है, वो हमें कल मॉर्निंग तक देना है ताकि हमारे वेस्ट जोन से ज्यादा से ज्यादा Fastrack अचीवर्स हम कर सकते हैं। उनको कोई भी डाउट है तो हम ऑन स्पॉट उसे क्लियर कर सकते हैं। सो, आप सभी को फिर से मैं बहुत सारी शुभकामनाएं देता हूं और आज का प्रोग्राम हम यहीं पे रोकते हैं और Fastrack की तैयारी चालू करते हैं। Thank you and all the best.
Thank you, thank you very much and good night.
Good night.